आज ही हमने बहुत ही नए तरीके से भिंडी को बना करके तैयार किया है। यदि आप एक बार बना लेंगे तो बार बार इसी तरीके से भिंडी बना करके तैयार करेंगे। हमने भिंडी को पहले से अच्छे से धो लिया था और थोड़ी देर के लिए रख दिया था, जो उसका एक्स्ट्रा पानी था सारा पानी निकल गया था। और फिर भिंडी को हमने कट किया है। हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है। भिंडी को कट आप अपने इच्छा के अनुसार कर सकते हैं। भिंडी बहुत ही जल्दी पक जाती है। यदि आपकी भिंडी गीली रहेगी तो उस वो थोड़ी लसीली रहेगी। चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में हमने थोड़ा सा सरसों का ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। ऑयल आप किसी भी तरीके का जो खाते हैं वो आप ले सकते हैं। जब ऑयल गर्म हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दें और जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। और हमने तो एक बड़ी प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में कट किया है और थोड़ा सा हमने लहसुन लिया है और तेज़ गैस पर हम प्याज को थोड़ा सॉफ्ट करेंगे। जब हमारी प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी तो हम इसमें और कुछ चीज़ें डालेंगे। देखो हमने दो तीन मिनट में ही हमारी जो प्याज है अच्छे से सॉफ्ट होकर के तैयार हो चुकी है। प्याज में हमें कोई कलर नहीं लाना है, सिर्फ हमें प्याज को थोड़ा सॉफ्ट करना है। और जो हमने भिंडी को कट करके रखा था इसमें हम भिंडी डाल देंगे और थोड़ी देर तक तेल में भिंडी को फ्राई करेंगे। बहुत ही टेस्टी आज की यह भिंडी बन करके तैयार होगी। जब एक आध मिनट भिंडी आपकी तेल में फ्राई हो जाए तो हमने हल्दी में थोड़ा सा पानी मिला करके रखा था, उसको हम इसमें डाल देंगे। जब आप हल्दी में थोड़ा सा पानी मिला करके डालेंगे तो जो आपकी भिंडी है एकदम बिल्कुल कोई कलर चेंज नहीं होगा, एकदम हरी रहेगी और बहुत ज़्यादा गलेगी भी नहीं और बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। थोड़ी सी हम इसमें हींग डाल देंगे। हमने हींग को पहले नहीं डाला है, नहीं तो हींग का अच्छा टेस्ट नहीं आता है। अब हम इसमें थोड़ी सी जो हमने हींग डाली है उस हींग से इस भिंडी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। हमने इसमें छोटी चम्मच से एक डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। और मीडियम गैस पर हम थोड़ी देर तक तेल में अच्छे से भिंडी को फ्राई करेंगे। जब आप इस तरीके से उसमें हल्दी डालेंगे तो आपकी जो भिंडी है बहुत ही अच्छी देखने में लगेगी। जब देखने में अच्छी लगती है तो खाने में तो बहुत ही अच्छी लगेगी। इसलिए आप सूखी हल्दी को ना डालें, हल्दी में पहले थोड़ा सा पानी डाल करके रख लें और इसमें डाल दें। देखो जो हमारी भिंडी है अच्छे से तेल में फ्राई हो चुकी है। देखो सारी भिंडी हमारी अच्छे से पक चुकी है। सिर्फ हमें लो मीडियम गैस पर दो तीन मिनट ही लगे हैं और हमारी भिंडी पक करके तैयार हो चुकी है। इसमें हम छोटी चम्मच से आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने इसमें बहुत ज़्यादा कोई स्पेशल मसाले नहीं डाले हैं। भिंडी तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल मसाले में बन करके तैयार हो जाती है। वो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। अब हम आपको एक बार याद दिला दें, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। देखो जो हमारी भिंडी है, भिंडी बिल्कुल भी गली नहीं है, एकदम बिल्कुल खिली खिली आपकी भिंडी बन करके तैयार होगी। और देखो सारी भिंडी तो हमारी पहले से अच्छे से पक ही चुकी थी। हमने जो मसाले डाले थे सूखे, उनको हमें थोड़ा सा पकाना है, क्योंकि हमारे सूखे मसाले थे, इसलिए आपको बिल्कुल धीमी गैस पर ही पकाना है, नहीं तो जो आपके मसाले हैं जल जाएँगे। इसलिए आपको ध्यान देना है कि भिंडी के जो मसाले हैं बिल्कुल धीमी धीमी गैस पर ही आपको अच्छे से पका लेना है। हमने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है, थोड़ा सा पानी हमने पहले ही डाला था हल्दी के साथ में। जब हमने हल्दी में पानी डाल के इसमें डाल दिया था तो देखो हमारी भिंडी बिल्कुल भी गली नहीं है और एकदम बिल्कुल कलर भी चेंज नहीं हुआ है। बहुत ही अच्छी आज की यह भिंडी बन करके तैयार हो गई। यदि आप एक बार इस तरीके से हल्दी डाल करके और बाद में हींग डाल करके भिंडी बनाएंगे तो आपका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, सभी लोग बहुत ही आपकी तारीफ़ करेंगे। यदि आप बिना लहसुन प्याज की बनाना चाहते हैं तो भिंडी तो बिना लहसुन प्याज की भी बन करके तैयार हो जाती है। कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें लहसुन प्याज ही डालें तभी आपकी भिंडी टेस्टी बने। बिना लहसुन प्याज की भी यह टेस्टी भिंडी बन करके तैयार हो जाती है। सारी भिंडी हमारी अच्छे से पक चुकी है और जो हमने सूखे मसाले डाले थे हमारे मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं। हमने बिल्कुल धीमी गैस पर मसालों को भूना है। एक प्लेट में हमने भिंडी को सर्व कर दिया है। जब आप इसको पूड़ी पराठे के साथ खाएंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगी और बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाती है। सिर्फ हमने इस भिंडी को चार पाँच मिनट में ही बना करके तैयार किया है। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।